फ्रेंड्स, आप सभी का मेरे यूट्यूब चैनल पे स्वागत है। आज हम पढ़ेंगे top 25 important questions on Lodi dynasty. Lodi dynasty के ऊपर हम टोटल 25 क्वेश्चन पढ़ेंगे। ये सारे के सारे क्वेश्चन जो है इम्पॉर्टेंट हैं, तो जल्दी से आप अपनी कॉपी पेन लीजिए और अपने नोट्स बनाना स्टार्ट कीजिए। अगर आप गवर्नमेंट एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो ये क्वेश्चन जो है आपके काम आने वाले हैं। Now start करते हैं हम। तो लोदी जो शासक थे वो जो है अफगान ओरिजिन से बिलोंग करते थे और ये जो थी ये फर्स्ट अफगान dynasty थी, ठीक है। फिर इसके बाद है हमारा सेकंड, जो Lodi dynasty के शासक थे, ठीक है, उन्होंने जो है Delhi sultanate पे शासन किया 1451 से लेके 1526 तक, ओके। तो ये टाइम भी आपने याद रखना है, इंपॉर्टेंट चीजें हैं ये सारी, इनको एक भी क्वेश्चन जो है आपने स्किप नहीं करना है। सारे क्वेश्चन अपनी नोटबुक पे लिखने हैं। टोटल 25 ही क्वेश्चन है, ज्यादा क्वेश्चंस नहीं है, ये सारे के सारे इंपॉर्टेंट है। फिर है इसके बाद हमारा last dynasty of rule the Delhi Sultanate war Lodi dynasty. ये बोल रहे हैं कि Delhi sultanate पे शासन करने वाली last dynasty कौन सी थी, तो वो थी Lodi dynasty, ठीक है। फिर इसके बाद हमारा फोर्थ क्वेश्चन है कि Delhi sultanate पे टोटल पांच जो dynasty थी उन्होंने शासन किया, ठीक है। और Delhi sultanate का जो टाइम पीरियड था जिसमें पांच dynasty ने शासन किया वो था 1206 से लेके 1526 तक, ठीक है। तो पहली dynasty कौन थी? स्लेव dynasty, गुलाम वंश, खिलजी वंश, ठीक है, Tughlaq dynasty, Sayyid dynasty and Lodi dynasty, ठीक है। हमने पढ़ा Lodi dynasty last dynasty थी Delhi sultanate पे शासन करने वाली, ठीक है। फिर है हमारा पांचवा, Lodi dynasty के फाउंडर कौन थे, इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो Lodi dynasty के फाउंडर कौन थे? Bahlol Lodi. और जो बहलोल लोदी थे उन्होंने जो है Delhi sultanate पे सबसे लॉन्गेस्ट टाइम तक शासन किया, टोटल 38 इयर्स तक इन्होंने शासन किया, ठीक है। फिर है हमारा last sultan of Delhi Sultanate. तो Delhi sultanate का जो last सुल्तान था वो कौन था? Ibrahim Lodi, ठीक है। और Ibrahim Lodi जो है वो Lodi dynasty के भी लास्ट शासक थे। फिर है जो बहलोल लोदी हैं, जो Lodi dynasty के फाउंडर हैं, उनका टाइटल क्या था? गाजी, ओके। तो टोटल हमने अभी सेवन क्वेश्चंस करें। क्वेश्चन आपने स्किप नहीं करने हैं, मैं बार बार आपको यही बात बोलूंगी क्योंकि ये क्वेश्चन जो है इंपॉर्टेंट है। खतौली कब हुई? 1517 में हुई। किसके बीच हुई? राणा संगा ऑफ मेवाड़ और Ibrahim Lodi के बीच में हुई, जिसमें Ibrahim Lodi हार गए, ठीक है। Daulat Khan Lodi, Daulat Khan Lodi जो थे वो पंजाब के गवर्नर थे। इन्होंने जो मुगल शासक थे बाबर, उनको इनवाइट किया लोदी को, लो, जो इब्राहिम लोदी थे उनको सिंहासन से उखाड़ फेंकने के लिए। फिर इब्राहिम लोदी ने ग्वालियर को कैप्चर किया, राणा संगा ऑफ मेवाड़ ने इनको हरा दिया। फिर इसके बाद क्या हुआ, फर्स्ट बैटल ऑफ पानीपत हुई, कब हुई? 21 अप्रैल 1526 में हुई। इंपॉर्टेंट पॉइंट है, आपने याद रखना है। किसके बीच हुई? इब्राहिम लोदी और बाबर के बीच में हुई, जिसमें इब्राहिम लोदी हार गए, ठीक है। ये जो फर्स्ट बैटल ऑफ पानीपत हुई, इसके बाद क्या हुआ कि जो Lodi dynasty थी और जो Delhi sultanate की, उसका एंड हो गया और जो आगे नए वो शासक आया वो आया मुगलों का, ठीक है। फिर है उसके बाद हमारा Sikandar Lodi. Sikandar Lodi जो थे इन्होंने स्टेबलाइज किए आगरा सिटी इन 1506 में, ठीक है। ये Lodi dynasty के सेकंड शासक थे। इन्होंने आगरा सिटी की स्थापना की, ठीक है। और इन्होंने जो है अपनी कैपिटल ट्रांसफर की Delhi से आगरा को 1506 में। फिर इन्होंने क्या किया कि पोइम लिखी, पर्सियन लैंग्वेज में पोइम कविताएं लिखी, किसके अंडर? गुलरुखी के अंडर। फिर है हमारे बहलोल लो, लोदी जो Lodi dynasty के फाउंडर हैं, उन्होंने जो है जूनापुर को चौदह सौ चौरासी में जीता और जो शर्की dynasty के जो शासन थे, शासक थे हुसैन शाह शर्की, उनको हरा के, ठीक है, इन्होंने जूनापुर पर जीत हासिल की। फिर इसके बाद है हमारे जो Lodi dynasty थी, जो Lodi dynasty के जो शासक थे उन्होंने Delhi sultanate पे शासन किया टोटल 75 इयर्स तक। अगर आप ये क्वेश्चन जो है अच्छे से पढ़ लेंगे सारे तो आपको जो है Lodi dynasty के ऊपर पूरी थ्योरी पढ़ने की ज़रूरत नहीं है। मैंने पूरी थ्योरी का निचोड़ जो है इन्हीं क्वेश्चंस में निकाला है। The contemporary of Bahlol Lodi was the ruler of Gwalior Kirti Singh. Kirti Singh जो थे वो ग्वालियर के शासक थे, ठीक है, जब और ये बहलोल लोदी के समकालीन थे। और विक्रमादित्य जो थे वो इब्राहिम लोदी के समकालीन थे। फिर बहलोल लोदी ने जो है अपने नाम पे कॉइन इशू किए, वो थे बहलूल कॉइन्स। Sikandar Lodi का रियल नेम क्या था? निजाम खान। एंड Sikandar Lodi ने जो है रिपेयर किया कुतुब मीनार। फिर है उसके बाद Sikandar Lodi ने इंट्रोड्यूस किया गजे Sikandari for measurement of land. Sikandar Lodi का जो टाइटल था वो था सुल्तान सिकंदर शाह। Sikandar Lodi ने जो है ज्वालामुखी टेम्पल जो नगर कोट कांगड़ा में है उसकी जो पवित्र मूर्तियों को ब्रेक किया, तोड़ा, ठीक है। फिर उसके बाद है हमारा जो Delhi sultanate के सुल्तान थे Sikandar Lodi, ठीक है, Lodi dynasty के सेकंड शासक थे, इन्होंने इंट्रोड्यूस किया ऑडिटिंग सिस्टम, द अकाउंट का जो ऑडिटिंग सिस्टम होता है उसको इंट्रोड्यूस किया, ठीक है।
Lodi only sultan of India, ठीक है। Ibrahim Lodi जो इंडिया के ऐसे सुल्तान थे जो बैटल फील्ड में मारे गए, ठीक है। Ibrahim Lodi जो थे वो Lodi dynasty के लास्ट शासक थे और Delhi sultanate के भी ये लास्ट शासक थे। इसके बाद क्या हुआ, मुगल शासक स्टार्ट हो गया। फिर है Sikandar Lodi. Sikandar Lodi order to destroy the temples of Mathura. Sikandar Lodi ने ऑर्डर किया मथुरा की जो टेम्पल्स है उनको डिस्ट्रॉय करने के लिए, खत्म करने के लिए, ठीक है। तो आपने याद रखना है कि मथुरा के टेम्पल्स को डिस्ट्रॉय करने के लिए किसने ऑर्डर किया था, Sikandar Lodi ने। The most successful ruler of Lodi dynasty वो कौन थे, Sikandar Lodi. इसी के साथ अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो जल्दी से आप मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और बेल आइकन प्रेस करें और अपनी फीडबैक जो है कमेंट सेक्शन में ज़रूर दें। Thank You.